कहानियों की श्रृंखला में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके समक्ष Renu verma की प्रसिद्ध कहानी छींटों की चीखें लेकर उपस्थित हुई हूँ। यदि आपको यह कहानी अच्छी लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। यह कहानी अम्लघात या एसिड अटैक पर आधारित है। इस शब्द को सुनते ही व्यक्ति की रूह कांप जाती है, भीतर दर्द की एक लहर दौड़ जाती है। कहानी छींटों की चीखें। सफ़ेदी पोते हुए कक्ष, सफ़ेद पर्दे, सफ़ेद बेड पर हरी चादर, ऊपर ऑक्सीजन सिलेंडर की पाइप, बाएं हाथ पर कैनुला, ड्रिप चढ़ते हुए हाथ हिलते ही उसकी आंखें खुली। कैसी हो नंदिता? निखिल बोला। ठीक हूँ। केशव नहीं आया? नहीं, उसे ज़रूरी काम से मुंबई जाना पड़ा, दो दिन में आ जाएगा। मुझे आईना दो। यहाँ अस्पताल में आईना नहीं है। प्लीज़ मुझे बिठा दो। उठने की कोशिश करते हुए नंदिता बोली। सहारा देकर निखिल ने नंदिता को बिठाया। क्या हुआ था तुम्हारे साथ उस दिन? निखिल बोला। पता नहीं, दो लड़के आए। बाथरूम में मैंने गेट के छेद से देखा तो उनके हाथ में एसिड की एक बोतल थी। मैं घबरा गई और वहीं बैठ गई, लेकिन उन्हें पता चल चुका था कि मैं बाथरूम में ही हूँ। वे लोग बाथरूम का दरवाज़ा पीटने लगे। मुझे बहुत डर लग रहा था निखिल, और मैं भगवान को याद करने लगी कि काश कोई आ जाए या भगवान कोई फरिश्ता भेज दे जो मुझे बचा ले। यह सब कहते कहते नंदिता की आंखों से दर्द के आंसू छलक पड़े और वह फूट फूट कर रोने लगी। रो मत प्लीज़, तुम आराम करो और सो जाओ। नहीं, इतने दिनों से सो ही तो रही हूँ, आज बताने दो प्लीज़। जैसे ही उन लड़कों ने गेट को तोड़ा तो वहाँ पर स्टील का एक वाइपर पड़ा था। मैंने उससे खुद को बचाने की कोशिश की और इसी बीच वह एसिड की बोतल टूट गई। सारा एसिड मुझ पर गिर गया। मेरा बदन जलने लगा। ऐसा लगा मानो किसी ने मुझे जलती भट्टी में झोंक दिया हो। मैं जोर जोर से चीखने लगी तो कुछ लोग आ गए। उनमें से एक ने मुझे पानी की बोतल दी और मैंने पानी जैसे ही बदन पर डाला तो मांस के हिस्से टूट टूट कर ज़मीन पर गिरने लगे। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो गया और किसी ने क्यों किया मेरे साथ ये सब कुछ। और फिर मैंने मैंने जल्दबाजी में सीधा तुम्हें कॉल किया। वह फिर रोने लगी।
नंदिता का सुंदर चेहरा काला हो चुका था। चमड़ी उतरकर गुलाबी मांस के लोथड़े दिखाई दे रहे थे। एक आंख की रोशनी पूर्णतः खो चुकी थी, दूसरी आंख भी घायल थी। गुलाबी ललाई लिए जिन होठों पर सदा मुस्कुराहट होती थी, वे जलकर एक डरावना रूप ले चुके थे। चेहरे को देखकर ही सिहरन सी हो रही थी। चेहरे के नीचे शरीर पर चर्म नाम का कोई स्थान नहीं था, केवल गुलाबी जले हुए मांस के टुकड़े। तो कहीं कहीं हड्डियां ही नजर आ रही थीं। दाएं हाथ की दो उंगलियों और अंगूठे को छोड़कर बाकी पूरा हाथ जल चुका था। बायां हाथ सही था, जिससे वह अपने चेहरे को छूकर देख रही थी। आज लगने लगा जैसे सुंदर ताज को किसी हैवान ने राख कर दिया, पर कुछ समझ नहीं आया। केशव, तुम आ गए? कब आए? निखिल ने पूछा। अभी आया था और सीधा हॉस्पिटल ही भागा। नंदिता सो गई है, हम बाहर चलकर बात करें? हाँ हाँ, कुछ बताया नंदू ने? हाँ, वही जो फोन करके तुम्हें बताया था। एफआईआर करवानी होगी, पुलिस कंप्लेंट में दिक्कत हो जाएगी। एक नंदिता की ये हालत, दूसरा कोर्ट कचहरी के चक्कर। केशव हकला कर बोला। कैसी बात कर रहे हो केशव? डॉक्टर ने कहा है नंदिता के बचने का कोई चांस नहीं। तुम उसका सर्वनाश करने वालों को सजा नहीं दिलाओगे? नहीं, मैं पहले ही टूट चुका हूँ। केशव कौन है? अंदर बुला रहे हैं। केशव, केशव, हाँ नंदू बोलो। मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा दिल बहुत दुखाया। मैंने सच्चे दिल से तुम्ही से प्यार किया है, किसी और की जगह मेरे जहन में कहीं नहीं है। झुलसे हुए चेहरे को देखकर केशव डर गया। कहीं उंगली रखने तक की जगह उसके चेहरे पर नहीं थी। उसे देखकर केशव उल्टियां करने लगा और बाहर आ गया। तुम सो जाओ, डॉक्टर ने आराम करने के लिए कहा है। निखिल ने सहारा देकर उसे लिटा दिया। थोड़ी देर बाद ही नंदिता बेचैन हो गई, वह कांपने लगी। निखिल, तुम नंदिता को संभालो, मैं डॉक्टर को बुलाता हूँ। निखिल, मुझे सांस नहीं आ रही है। उसने उसे बिठा दिया। बिठाने पर भी उसे सांस में तकलीफ होने लगी।
निखिल, मुझे खड़ा करो। जैसे ही निखिल ने खड़ा करने के लिए उसका हाथ पकड़ा, नीचे तक खून बह गया। उसकी उंगलियों के बीच से मांस बाहर आ गया। खड़ा करना मुश्किल हो रहा था। नंदिता की सांस उखड़ने लगी। जिस बदन से सदैव इत्र की खुशबू आती थी, अब जले मांस के एक जगह पड़े रहने के कारण दुर्गंध आने लगी थी। निखिल का भी उसकी हालत देखकर दम घुटा जा रहा था। लोगों की हैवानियत पर क्रोध आ रहा था। इसे छोड़ दो, डॉक्टर ने कहा। उसकी नाक में ऑक्सीजन मास्क लगाया, दिल पर जोर से धक्का दिया। दस मिनट तक उसकी देह तड़पती रही, फिर धीरे धीरे शांत हो गई। Sorry, she is dead, nurse बोली। केशव, केशव, नंदिता नहीं रही। केशव सुन्न सा हो गया, ना बोला ना रोया, सिर पकड़कर कहीं अतीत में खो गया। वाह नानी, बहुत सुंदर बहू लाई हो, गोरी ठुमकते हुए बोली। सुंदर होने के साथ साथ बहुत सयानी और सुशील भी है हमारी नंदिता, नानी ने घाघरे की कोर सही करते हुए कहा। यह सब सुनकर केशव का मन गुदगुदाने लगा। वह नंदिता से मिलने को बेताब होने लगा। उस पल की कल्पना करके ही सेहरन होने लगी जब नंदिता उसकी बाहों में होगी। ज्यों-ज्यों आकाश में धुंध छाने लग रही थी, त्यों-त्यों केशव के इंतजार की घड़ियां कम होती जा रही थी। सांझ होते ही जल्द भोजन कर वह नहा धोकर नया चोला पजामा पहन तैयार हो गया। तीन बार उसने इत्र से स्वयं की बगलों को महकाया, यहाँ तक कि मुंह में भी लगा लिया। देवर जी बहुत तैयार हो लिए, जाइए अब। जाऊं मैं? थोड़ा संकोच में आकर केशव बोला। पहले हमें पाँच सौ का नेक देकर जाइए। केशव ने उनसे जल्दी से सुलटना ही ठीक समझा और भाभी को पाँच सौ का नोट थमा दिया। नंदिता को देखते ही केशव खो सा गया। पूर्णेंदु सा गोल चेहरा, उस पर चंचल हिरनियों की भांति क्रीड़ा करती सुंदर अखियां, पतले पतले लाल लिपस्टिक लगाए होंठ, ठुड्डी पर छोटा सा गड्ढा जो उसकी शोभा में चार चांद लगा रहा था। हंसनी किसी पतली गर्दन, बालों में ऊंचा बनाया जूड़ा जिस पर उसकी ओढ़नी अटकी थी। कैसी हो नंदू? अच्छी हूँ, आप कैसे हैं? तुम जैसी पत्नी पाकर मैं धन्य हो गया।
जितनी तुम्हारी प्रशंसा सुनी थी, उससे तो तुम अधिक ही सुंदर हो। नंदिता के गौर धवल चेहरे को हाथों में भरकर वह बोला। केशव नंदिता को गोद में सुलाकर उसके बालों में हाथ फेरते हुए पूर्ण भाव विभोर हो गया। केशव केशव, नंदिता दौड़ती हुई आई। अंदर चलो, मैं आता हूँ। कार से सामान उतारते केशव बोला, पहले सुन तो लो, तुम्हारी सारी थकान दूर हो जाएगी। अंदर बैठकर बात करते हैं। नंदिता भन भनाती अंदर चली गई और जाकर धड़ाम से सोफे पर बैठ गई। कमरे के भीतर पलंग पर साफ सुथरी बेल बूटे छपी चद्दर बिछी थी। ताजे फूलों के गुलदस्ते रखे थे जिससे घर महक रहा था। सारी चीजें करीने से रखी थी। सफ़ेद पॉलिश किए खिड़की दरवाजे, उन पर रेशमी पर्दे, लकड़ी पर सुंदर खुदाई करके बनाए फ्रेम, डाइनिंग टेबल पर पीतल के सजे बर्तन, सब कुछ व्यवस्थित था, जिसे देखकर नंदिता को खुश हो जाना चाहिए था, पर वह केशव के रुख को देखकर कुछ हकला सी गई। छह माह पहले अचानक नंदिता को सरकारी दस्तावेजों की जांच करने जामनगर भेज दिया गया था। वह केशव और शहर कुछ भी छोड़ना नहीं चाहती थी। अभी उसके विवाह को साल भर भी नहीं हुआ था, पर नौकरी थी तो जाना लाजमी था। सारे प्रयासों से थक कर नंदिता को जामनगर जाना ही पड़ा। जाने से पहले केशव को हजारों हिदायतें दी। नानी की दवाई का ध्यान रखना, नानी का बिस्तर रोज धूप लगाना, रसोई की खिड़की बंद रखना, बंदर सामान ले जाएंगे, कूलर का पानी बदलते रहना, पौधों में पानी डाल देना, ऐसी कितनी ही नसीहतें केशव चुपचाप सुनता रहा। रोज फोन पर भी वही बातें। नंदिता की सबसे बड़ी चिंता नानी के लिए थी और फिर घर गृहस्थी के लिए। उसे कहीं ना कहीं जलन होने लगी। मन का एक कोना सूना सा रहने लगा, क्योंकि नंदिता रूप से सुंदर थी और वह सामान्य सांवला युवक। उस पर कमाई का साधन भी निश्चित नहीं था। हिंदी का पत्रकार था, कभी अच्छी खबर मिल गई तो कमा लेता, नहीं तो ऐसे ही दिन मक्खियां मारने में गुजरता। खाली दिमाग में हजारों विचार आते। ऊपर से नंदिता की सरकारी नौकरी व साथ में महीने के पचास हजार रुपए कमाती थी। नंदिता, चाय पियोगे? नहीं, स्टेशन पर निखिल मिल गया, वहीं पी ली। वह क्यों आया? उसे खबर थी तुम्हारे आने की? हाँ, मैंने बताया था, और थोड़ा काम भी था उससे। अब कहाँ गया वह? मुझे घर छोड़कर अपने घर चला गया। मुझसे बिना मिले? थोड़ा चिढ़कर केशव बोला। उसे ज़रूरी काम था तो निकल गया। अच्छा, अब बोलो, क्या कह रही थी तुम बाहर आते ही? मेरा प्रमोशन हो गया और वह भी निखिल के प्रयासों से। ओह, तुम्हें खुशी नहीं हुई? ऐसी कोई बात नहीं। तभी फ़ोन की घंटी खनक उठी तो दोनों ही अलग अलग हो गए। हेलो नंदिता, उधर से निखिल की आवाज़ आई। हाँ निखिल बोलो। मुझे भी जामनगर पोस्टिंग मिल गई, अब तुम अकेली नहीं रहोगी, निखिल ने कहा। अच्छा चलो, यह तो बढ़िया है, अनजाने शहर में कोई तो अपना होगा। समय हो तो घर ज़रूर आना। हाँ, जल्द ही समय निकाल कर आता हूँ। फ़ोन कटते ही केशव और भी कटासा हो गया। नंदिता, निखिल से तुम कुछ ज़्यादा ही हंसकर बात नहीं कर रही थी? ऐसे तो कभी तुम मेरे साथ भी नहीं करती। नंदिता को इस बात की ज़रा भी उम्मीद नहीं थी। सबसे ऐसे ही बात करती हूँ मैं, तुम्हारा लहजा सही नहीं था बात करने का। केशव, क्या हो गया है तुम्हें? मुझे नहीं, तुम्हें हो गया है नौकरी का घमंड। उस पर तुम्हारी सुंदरता, क्या कमी है तुम में? निखिल भी सुंदर है, अब नौकरी भी लग गई। यह सुनकर नंदिता को लगा उसे दोबारा किसी ने धड़ाम से सोफे पर गिरा दिया हो। उस दिन दोनों के बीच कोई बात नहीं हुई। नंदिता का दिल्ली आने का उत्साह खत्म हो गया। छह माह से केशव से मिली नहीं थी। वह मिलन की कल्पना दिलो दिमाग में वैसे ही रह गई जैसे पुराने अखबार पर छपी खबर। रात भर शायद दोनों ही नहीं सो सके। नंदिता रात में दसियों बार आंखों से आंसू पोंछ चुकी थी। दूसरे दिन सुबह घर की खिड़कियां खुलीं और गुनगुनी धूप आधे कमरे में फैल गई। नंदिता ने उठकर केशव के पसंद का मटर पनीर बनाया, ब्रेड का हलवा बनाया। उसे बुलाने कमरे में गई। केशव का चेहरा बुझा बुझा सा था। आंखें मानो खाली कटोरे में उबले पड़े हुए अंडे जैसी हो गईं। नंदिता ने गौर से देखा कि केशव पहले से काफ़ी थका सा नजर आ रहा था। उसने केशव का हाथ अपने हाथ में लेकर आंखों में देखते हुए पास बैठी। केशव, खाना खा लो, मुझे भूख नहीं। मुझे तो भूख है, कल सुबह से कुछ नहीं खाया मैंने, तुम्हारे बिना मैं नहीं खा पाऊंगी। नंदिता रोने लगी।
रो मत नंदू, वह भी संजीदा हो गया। बस मुझे तुम्हारा निखिल से मिलना अच्छा नहीं लगता। मैं नहीं मिलूंगी, जैसा तुम कहोगे वैसा ही करूंगी। बस तुम ठीक हो जाओ, तुम्हें इस हालत में नहीं देख सकती। दोनों की आंखों में स्नेह बढ़ने लगा और केशव ने नंदिता को गले लगा लिया। आह, क्या हुआ केशव? मेरे सीने में दर्द सा हो रहा है। वह पसीना पसीना हो गया। चलो हॉस्पिटल चलते हैं। नहीं, पानी पिला दो मुझे। पानी पीने से वह काफ़ी आराम महसूस करने लगा। ऐसे अचानक क्या हुआ केशव? मुझे तुम्हारी वह हंसी याद आ गई जो निखिल से बात करते तुम हंस रही थी। केशव, यह टॉपिक ख़त्म हो चुका हमारे बीच। कुछ ख़त्म नहीं हुआ। मेरे हृदय पर करोड़ों चाकुओं से वार हुआ है। इतनी जल्दी कैसे ख़त्म हो सकता है? केशव, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। असलियत बता दी इसलिए। असलियत यह है कि वह मेरा मित्र था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। वह तो तुम्हारा बोलने का लहजा ही बता रहा था, वह तुम्हारा क्या लगता है क्या नहीं। तुम्हारे दिमाग में शक का कीड़ा कुलबुला रहा है। खाली बैठे यही गणित के सूत्र लगाए तुमने। चुप हो जाओ नंदिता, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। सही बात कह दी इसलिए। बिजी आदमी हो तो ऐसे ख्याल ही मन में ना आए, पर हफ्ते में तीन दिन काम करते हो, चार दिन बेरोजगार, ऐसे ही घटिया विचार आएंगे। नंदिता जोरदार तमाचा मारते हुए केशव बौखला गया। निकल जाओ मेरे घर से, नहीं तो अनर्थ हो जाएगा। नंदिता दूसरे कमरे में जाकर रोने लगी। बहुत बेबस हो गई थी। यह सब कुछ होते हुए भी शुक्र है आज नानी हरिद्वार तीर्थ यात्रा में गई हैं, नहीं तो न जाने क्या क्या बखिया उधेड़ती केशव की। नंदिता इस समय अपने आप को हिंदी कहानियों की वह उपेक्षित गंवार महिला समझ रही थी जो पति से पिटने के बाद भी उसी की शरण में खुद को सुरक्षित समझती है। बिखरे बाल, सूखे होंठ, गालों पर सूखे आंसुओं के निशान। वह धरती पर बैठी कांप रही थी। केशव किसी राक्षस से कम नहीं लग रहा था। उसने कितने सपने सजाए थे। जामनगर में दिन में ऑफिस की थकान के बाद भी रोज छः बजे कमरे में आने पर केशव के फ़ोन का इंतज़ार करना जैसे कोई प्रेमिका प्रेमी के आने का इंतज़ार करती है। रोज़ सोते समय केशव की फ़ोटो पर उसके चेहरे को गौर से देखती और चूमती। जामनगर से ट्रेन पकड़ने पर बैठते ही उसे ऐसा लग रहा था जैसे कोई नई नवेली दुल्हन ससुराल जा रही है। केशव के साथ जो अंतरंग पल बिताए थे उन्हें याद करके ही उसके जिस्म में सिहरन सी दौड़ गई।
अभी कुछ दिनों से उसे लगने लगा था केशव कुछ बदला बदला सा है। फ़ोन भी तीन चार दिन में करता है, बातें भी उखड़ी उखड़ी सी करता है, लेकिन उसके मस्तिष्क में क्या उधेड़बुन चल रही है ये अभी भी समझ में नहीं आ रहा था। अब उसे याद आ गया, उसने प्रशांत की प्रशंसा की थी बातों बातों में फ़ोन पर। वह था भी प्रशंसा के काबिल। सबने कैसे मिलना है, कैसे मंत्रियों से बात करनी है, कैसे अपने कलीग को संतुष्ट करना है। नंदिता का प्रमोशन भी उसी के प्रेस नोट के कारण हुआ। सारा मैटर निखिल ने तैयार किया, कागजी पुलंदों को बांधे, दिन रात मेहनत की, मंत्री महोदय के पीए से जानकारी निकाल पचास हजार रुपये रिश्वत थमाई, जिसका उसका दो साल बाद होने वाला प्रमोशन इतनी जल्दी हो गया। पूरा ऑफिस उसके काम से प्रभावित था, चपरासी से लेकर अधिकारी तक सबकी वह कदर करता। नंदिता ही नहीं, ऑफिस के सभी कर्मचारियों पर उसका एहसान था। पोस्टमार्टम फॉर्म पर हस्ताक्षर कर दीजिए, नर्स ने पेन देते हुए कहा। इनके पति वे हैं, उनसे करवाइए, निखिल बोला। तो आप कौन हैं? जी मैं मित्र हूँ इनका। ओके, पोस्टमार्टम फॉर्म पर हस्ताक्षर कीजिए, पेन हाथ में देते हुए नर्स बोली। केशव अचानक अतीत के पन्नों से लौटा और कांपते हाथों से हस्ताक्षर किए। वह फिर बैठने लगा कि मोबाइल के रिंगटोन से सचेत हो उठा। हेलो, कौन? साहब साहब काम हो गया? पचास हजार जो बाकी हैं वह कहाँ लेने आना है? सालों जेल में चक्की पीसोगे तुम? क्यों? तुम्हें उसके चेहरे पर चार पांच बूंद तेजाब डालने को कहा था, उसकी सुंदरता नष्ट करनी थी, तुमने तो पूरी की पूरी जला दी उसे। क्या साहब मर गई वह? और नहीं तो क्या? सुनकर अच्छा नहीं लग रहा था साहब, पर तुम्हारी आइटम थी बहुत शेरनी, हम पर वाइपर से वार कर दिया, मेरे दोस्त का पूरा हाथ जल गया, इसी चक्कर में बोतल फूट गई, तेजाब उस पर गिर गया। उसे जलाने का मन ही नहीं कर रहा था। साली बहुत सुंदर थी, बहुत नाजुक, पर क्या करें, पेट की आग के आगे उसकी देह को जलना ही था। कुछ नहीं मिलेगा तुम्हें, तुमको तो पुलिस बताएगी।
साथ में तुम भी जाओगे, ध्यान रखना, लड़की तो मर गई, खुद और सड़ोगे जेल में सारी उम्र। यह गलती मत करना, हमारा क्या, हम तो आदि हैं इसके। और फोन कट गया। फोन तो कट गया, पर केशव की अंतरात्मा नहीं, केशव स्वयं को ही कटा हुआ महसूस करने लगा। उसका दम घुटने लगा और टांगें कांपने लगी। उसका मस्तिष्क झनझनाने लगा। उसे लगा नंदिता खड़ी उससे जवाब मांग रही है, क्या कमी थी मुझमें? मात्र निखिल से बात करना, वह भी एक रिश्ता जो जायज़ नाजायज़ जैसा भी था, आज केवल जज्बात ही पैदा करता है, भले ही उसकी शुरुआत कैसे भी हुई थी या नहीं थी। अंधेरे में ही तीर चला दिया मैंने। विवाह के बाद पहली बार घर घर सा लग रहा था। जब चार साल का था और गौरी दो साल की, माँ ने शराबी पिता को छोड़ किसी और से विवाह कर लिया। नानी ने भूखा तो नहीं मरने दिया, पर घर में कुछ कहलाने लायक भी नहीं था। नंदिता ने घर में आते ही सारी जिम्मेदारियां ओढ़ ली। बेल बूटों के लाल कालीन, सुंदर चद्दर, पीतल के बर्तन और भी न जाने क्या क्या। घर को चमन बना दिया। शायद यही अपराध हो गया था उससे। सबसे अधिक प्रेम करना। कितनी सुंदर हो, जितने सुंदर हो उतने ही सीरत वाले भी हो। जिस शख्स को आधार बनाकर उस पर तेजाब डलवाने का दुष्कर्म किया, वह भी आज निराधार हो गया। मरते दम तक उसकी हलक से केवल मेरा ही नाम निकल रहा था। और और निखिल, जिसको हमेशा दूर से ही देखा था, किंतु आज पहली बार गौर किया और नज़दीक से देखा तो वह सबका ही सम्मान करता है, सबसे हंसकर बात करता है। मिस्टर केशव, बॉडी ले जाइए, नर्स बोली। हो गया पोस्टमार्टम? नहीं, पोस्टमार्टम जैसा कुछ बचा ही नहीं उनमें, सब कुछ जल गया, नर्स बेपरवाही से बोली। नंदिता का अंतिम संस्कार कर घर लौटा तो उसे लगा घर का एक एक सामान, बिछी मेज, फर्नीचर सब उसे हीन दृष्टि से देख रहे हैं। घर में घुसते ही नंदिता के स्वर आज भी कान में गूंजने लगे। नंदिता सिंह दिखा देगी दुनिया को कि स्त्री में भी पुरुषों के समान बुद्धि बल है, वह भी उनके समकक्ष चलने का ध्यान रखती है। और उसने क्या किया, उसकी बुद्धि, बल, सौंदर्य उसके सपनों को ही कुचल दिया। केशव सिसकने लगा और जोर से उसकी रुलाई फूट पड़ी।
उस पर नंदिता की मौत का दाग ही नहीं, और भी बहुत सारे कलंक जिन्होंने उसका जीवन दूभर कर दिया था। इन सब के बीच वह हाँ वह कैसे जीने का अधिकार रख सकता। उसी रात उसने फांसी का फंदा लगाया, वह अपने प्राणों का त्याग कर दिया। किंतु प्राण पंछी भी उसी पिंजरे में कैद हुए पंछी के समान थे जो साल दो साल पिंजरे में रहने पर अचानक में पिंजरे की खिड़की या दरवाजे के खुला रह जाने के बाद भी बाहर उड़ने का शौक नहीं रखते, केवल दरवाजे पर बैठते हैं। वही हाल उसके प्राणों का था, पर कुछ समय बाद वे उड़ गए। अब आकाश और पंछी के बीच में पिंजरा नहीं था, बस फंदे पर झूलती दो टांगे नजर आ रही थी और पूरा कमरा नंदिता पर गिरे छींटों की चीखों से भर गया। जब आप मेरे साथ कहानी सुनते हुए यहाँ तक आ ही गए हैं तो कृपया मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।